शराब एक सामाजिक बुराई है शराब न सिर्फ एक व्यक्ति को बलकि पूरे परिवार को बर्बाद कर देती है लेकिन इसके साथ ही ये भी कहा जाता है कि शराब स्वास्ति के लिए बहुत अच्छी भी साबित हो सकती है बशर्ते उसे सीमीत मात्रा में ही पिया जाए शराब अने को प्रकार कियाती है और इनी में से एक प्रकार है विस्की आज हम आपको विस्की पीने के कुछ ऐसे अनोखी फाइदे बताएंगे जिनको जानकर आप चौंख जाएंगे लेकिन शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल रे रिसर्च को सब्सक्राइब करें और इस घंटी के निशान को दबाए ताकि आप हमारे आने वाले नई वीडियो आसानी से देख सकें बुद्धी का विकास दोस्तों विस्की में ऐसी एंटी आक्सिडेंस होते हैं जो दिमाग का स्वास्ते बहतर करते हैं विस्की बलड सर्कुलेशन भी बढ़ाती है जिससे आपकी यादश्ट मजबूत होती है इसके अलावा विस्की में मौजूत इथिनॉल यादश्ट को अच्छा करता है अच्छी नींद अगर आप एक दो हफ्तों से जम कर मेहनत कर रहे हैं और बहुत ठक चुके हैं तो विस्की के एक दो पैग लगा सकते हैं इससे आनंद लेकर पीए ना कि जल्दबाजी और हरबड़ी में इसको पीने से आप रिलाक्स हो जाएंगे और आपको अच्छी नींद भी आएगी तनाव सिराहत विस्की तनाव से मुक्ति दिलाती है अगर आप किसी कारण से तनाव में हैं तो विस्की का एक या दो पैक बना कर तुरंत पी लीजिए और आप आएंगे कि आप पहले से कहीं जादा अच्छा फील कर रहे हैं सर्दी तथा जुकाम क्या आप जानते हैं कि गरम विस्की पीने से सर्दी बिलकुल गायब हो जाती है सर्दी भगाने के लिए स्कॉच लीजिए और उसमें गरम पानी, एक चम्मच शहद और थोड़ा सा नीम्बू का रस मिलाइए ये स्वास्ती के लिहाज से बहुत ही अच्छा माना जाता है बढ़ते वजन को रोकती है अन्य शराब के मुकाबले विस्की में काफी लो कैलरी होती है ये फाट और कोलेस्टरॉल फ्री भी होती है अगर आप डायटिंग कर रहे हैं तो सही मातरा में विस्की पीना फाइदिमन हो सकता है कैंसर कौन कहता है कि शराब पीने से कैंसर होता है विस्की इसका उल्टा करती है इसमें इलाजिक आसिड नामक तत्व होता है जो कि शरीर में कैंसर बढ़ने के चांस को कम करता है साथ ही इसमें कई प्रकार के एंटि आक्सिडेंट होते हैं जो कैंसर से लड़ सकते हैं इसलिए अगर आप हफ्ते में एक या दो बार विस्की का सेवन करते भी हैं तो इससे कोई नुक्सान नहीं होगा डाइबिटीज विस्की में गुट कोलेस्टरॉल होता है जो कि शरीर में खून की धमनियों को रिसने से रोकता है अगर आपको भी मधु में हैं तो आप हफ्ते में एक या दो बार विस्की का सेवन कर सकते हैं लेकिन कम माकरा में पाचन में मददगार सद्यों से विस्की का इस्तेमाल पाचन साहिता के लिए किया जाता है अगर आपने भारी भुजन किया है तो विस्की पाचन में मददकार साबित हो सकता है लंबी युम्र विस्की के एंटी आक्सिडेंस मुक्तकर्ण से लड़ती है जो बड़ती युम्र का सबसे बड़ा कारण होता है और ये कई बिमारियों से भी बचाता है इन दो फायदों से आपको मिलेगी लंबी युम्र और सेहत मंद जिंदगी आशा करती हूँ आपको ये जानकारी भरा वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों ऐसे ही दिल्चस्प वीडियो देखते रहने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों की साथ शेयर करें और हमारी चानल डी रिसर्च को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद